Good morning students, आज हम discuss करेंगे electrochemistry chapter के अंदर जो last topic है fuel cell fuel cell students क्या होता है, देखिए एक device है जो की combustion से प्राप जो energy है directly उसको electrical energy में convert कर देती है the device which directly converts energy obtained from combustion of fuel into electrical energy तो पहले हम इसकी एक बार definition लिख लेते हैं, this is fuel cell तो fuel cell क्या है student, देखिए आपके जो syllabus में है hydrogen oxygen fuel cell है hydrogen oxygen fuel cell, hydrogen combine करेगी oxygen के साथ, water बनेगा और इस process के अंदर exothermic process है, heat liberate होगी exothermic क्यों है student, आप किसी भी चीज को अगर किसी भी substance का आप combustion करते हैं तो combustion जो है redox reaction है और exothermic होता है, ठीक है तो hydrogen का आप combustion कर रहे हैं, oxygen की presence में तो water बनेगा और heat बनेगा fuel cell क्या करता है, ये जो heat energy liberate हुई, इसको electrical energy में convert कर देता है electrical energy तो definition क्या होगी students, वो देखिए, fuel cell क्या है the cell which directly converts energy obtained from combustion of fuel into electrical energy fuel क्या है यहाँ पे student, hydrogen, ठीक है तो hydrogen का जब आप combustion करेंगे, तो heat energy liberate होगी और इस heat energy को जो electrical energy में convert कर दे, उसी को हम क्या बोलते हैं, fuel cell तो definition यहाँ से अब मेरा बन गया है, मैं definition लिख देता हूँ the device, the device which directly converts, which directly converts energy obtained from, energy obtained from combustion of fuel combustion of fuel into electrical energy ठीक है students, तो यह हमारा definition होगया, fuel cell का जो combustion से प्राप्त energy को, heat energy को directly convert कर दे, electrical energy में hydrogen इसमें fuel होता है, इसका combustion किया, water बना, heat बना और fuel cell इस heat energy को convert कर देगा, electrical energy में students बहुत ज़्यादा इसका importance है, क्यों importance है, देखें इस cell में दो चीज़े बन रही है इसमें water भी बन रहा है, और इससे आपको electrical energy भी प्राप्त हो रही है और students आने वाले समय में, इन दोनों ही चीज़ को, मानव सभ्यता को इन दोनों का ही आवशकता पड़ेगा पाने की भी कमी होती जा रही है, water का भी कमी होता जा रहा है और electrical energy भी जो है, उसकी भी कमी होती जा रही है तो इससे हमें electrical energy भी मिलेगी और water भी मिलेगा तो world के अंदर आने वाले समय में जो लड़ाईया होने वाली है, war होने वाले वो इन दोपी होने वाले है energy के उपर होने वाले हैं और water के उपर होने वाले है तो इस सेल से हमें दोनों चीज़ मिलेंगी वाटर भी मिलेगा और अलेक्टिकल एनरजी भी मिलेगी अब जो ये अलेक्टिकल एनरजी स्टुडेंट इसका और भी ज़्यादा इंपोर्टेंस है आप इस से जो हाइटोजन अक्सिजन फ्यूल सेल है इसको भी रन कर सकते हैं दूसरा इसको आप अब जो हाइब्रिड गाड़ी आने वाली हैं या एलेक्टिक जो विकल्स आने वाले हैं उनमें भी यूज़ कर सकते हैं तो अब पैट्रोल डीजल इनकी किसी की आपको ज़रूत नहीं पड़ेगी ना पैट्रोल की ना डीजल की ठीक है अब सब गाड़ियां सब कुछ काम इसी से होगा फ्यूल से होगा और जितने भी ये मुस्लिम कंट्रीज हैं जहां पर जिनका जो एकोनोमिय स्रिफ क्रूड ओयल के उपर है कभी भी इसका रेट बढ़ा देते हैं इनकी एकोनोमी से पर डिपेंट करती है स्टुडेंट अब यहां यह बहुत ज़्यादा जरूरी हो जाता है कि जब इतने सारे मैंने इस सेल के आपको फायदे बता दिये एडवन्टेज बता दी तो फिर इसका हम यूज क्यों नहीं कर लेते यह सेल इतना काम्याब क्यों हो पाया इसको हम एक अलग में डिसकस करेंगेadenवेंटेज यहां थोड़ा समय आपको hint देता हूँ कि यह cell काम्याब क्यों नहीं हो पाया क्योंकि स्टूडेंट आप hydrogen oxygen को mix कर दीजे कभी भी यह reaction नहीं होगी reaction तभी होगी जब आप catalyst platinum ले लेंगे ठीक है तो यह reaction platinum की presence में होती है ठीक है platinum लीजिए या फिर palladium ठीक है अब स्टूडेंट जो platinum है यह बहुत ही costly है बहुत ही महंगा है gold से सोने से भी जादा महंगा है तो इस से इस कारण यह इतना practically काम्याब नहीं हो पाया है यह cell तो आने वाले समय में अगर platinum की जगाए कोई दूसरा catalyst हम discover कर लेते हैं जिसकी presence में reaction हो और वो catalyst अगर chief हो सस्ता हो तो यह reaction हो जाएगी और फिर यह cell काम्याब हो जाएगा तो इसके उपर research हो रही है different countries यह यूएस ते बगार है में large scale के इसके उपर research चल रही है तो इसलिए student यह cell अभी इतना practical importance इस cell का नहीं है इस cell को Apollo Space Program में यूज किया गया था Apollo Space Program और जो space ship था student उसके अंदर जो rocket था उसके अंदर इसी cell का fuel यूज किया गया था hydrogen oxygen fuel cell को ही उसके अंदर यूज किया गया था और जो astronauts थे आपके astronauts अंत्रिक से आत्री वो यहाँ जमीन से कोई पानी नहीं लेके गये थे जो water उन्होंने पिया था इसी पानी को पिया था तो जो इसका end product है end product water it can be used for drinking purpose तो drinking purpose के लिए ये use किया जा सकता है तो students अब हम इसकी discuss कर लेते हैं working और construction important topic है ये board में अक्सर पूछा जाता है ठीक है तो आप heading लिखेंगे working construction ठीक है of working and construction of fuel cell देखिए एक vessel लेते हैं बड़ा सा कुछ इस type का ठीक है like this और ये जो vessel लिया students मैंने इस vessel के अंदर अब मैं दो electrodes fit करूँगा और electrodes हम किसके fit करेंगे electrodes जो हैं वो मैं carbon के दो electrodes इसके अंदर fit करूँगा देखिए कैसे पहले एक बार इसको थोड़ा सा पूरा बना लेते हैं कुछ इस type से अब इसके अंदर दो मैंने porous electrodes fit किए ये porous electrode एक ये electrode है मेरे पास ठीक है? और एक electrode ये है मेरे पास ये दो electrodes मैंने इसमें fit कर दिये इनमें से एक electrode anode का का काम करेगा एक electrode cathode का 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 काम करेगा तो ये दोनो जो हैं आपके Porus Electrods हैं इनमें Holes होते हैं, ठीक है? Porus और ये किसके Electrods हैं? Carbon के Electrod हैं Carbon या Grafite तो दोनो ही Carbon के Electrods हैं ये भी Carbon का Electrod है आपका Carbon Electrod एक Anode का का म करता है, एक Cathode का का म करता है यह आपका anode और यह electrode आपका cathode ठीक है students और इन दोनों electrodes के अंदर अब हम fuel supply करेंगे ठीक है porous electrodes होते हैं इनको hydrogen oxygen हम इसके अंदर से cross करेंगे porous है इसके cross करके निकल जाएगे hydrogen और oxygen यहां से हम इसमें hydrogen gas डालेंगे अंदर और यहां से student हम oxygen gas की supply करेंगे ठीक है अब student electrodes हैं तो electrolyte भी होना ही चाहिए ठीक है क्योंकि cell तभी बनेगा आपका तो अब इसके अंदर हम electrolyte भी ले लेते हैं अब student जो electrolyte है यह कौन सा लिया जाए देखे यह depend करता है अगर आप इसकी थोड़ी सी detail पढ़ना चाहते हैं तो यह यह जो fuel cell होता है इट इस ओफ थी टाइप तीन टाइप का होता है एक होता है एक होता है एक होता है फॉस्पोरिक एसिड फ्यूल सेल और एक होता है student carbonate fuel cell जो एक होता है इसके अंदर जो electrolyte होता है कोई भी electrolyte आप लीजिए Aqueous, KOH, Alkyli लीजिए आप इसके अंदर जो Electrolite होता है Aqueous, Alkyli होता है KOH लीजिए या फिर NaOH लीजिए ठीक है Phosphoric Acid में जो Electrolite होता है वो Phosphoric Acid होगा S3PO4 Carbonate जो Fuel Cell होता है इसके अंदर जो Electrolite है वो आप Carbonate लेंगे Potassium, Carbonate ठीक है आपके स्लेबस के अंदर Alkyli Fuel Cell है Alkyli Fuel Cell है तो इसके अंदर आप जो Electrolite है वो Alkyli लेंगे Alkyli जो Electrolite है वो सपोज मैंने इसमे Aqueous, Potassium, Hydroxide लिया या फिर आप Aqueous, Sodium, Hydroxide भी ले सकते हैं ठीक है तो ये student मैंने इसके अंदर Electrolite को डाल दिया, फिल कर दिया इसको और ये जो Electrolite है student ये है हमारा Aqueous, Potassium, Hydroxide ठीक है अब Strong Electrolite है Strong Electrolite है तो आइंस में इस्टोशियेट होगा तूटेगा कैसे? K में और OH में Aqueous है Water भी आपने इसमें डाला हुआ है ठीक है अब देखिये students आगे क्या होगा इसके अंदर? Save अब एक Electrol ये था एक Electrol ये था ये आपका एक Electrol है जो Anode का काम कर रहा है ये Cathode का काम कर रहा है और student इसी चैप्टर में Electrochemical Cell में आपको बताया जा चुका है जो Anode है वो आपका Negatively Charged Pol है और जो Cathode है वो आपका Positively Charged Pol है ठीक है? तो Anode और Cathode को इसमें हमने Represent कर दिया अब student इसके अंदर हमने जो Platinum Catalyst होता है वो जो ये Electrode जो Porus Carbon के Electrode ले रखे हैं आपने इसी के अंदर हम इसको जो Platinum Catalyst की तरह काम करता है Platinum को हम इसी में डाल देते हैं तो यहाँ पर एक Specific Word यूज़ किया जाता है Incorporated ठीक है? Porus Carbon Electrode Incorporated with Platinum Platinum जो है इसी के अंदर आपने डाला हुआ है ठीक है? या तो Finally Divided छोटे छोटे पीस कीज़े Platinum के वो इसके अंदर डालिए या फिर कई बार ऐसा भी किया जाता है इसके उपर coating ही यह इस टाइप की coating जो होती है Platinum की कर दी जाती है यह coating या फिर जो यह Porus Electrode से इसको बनाते टाइम क्या करते हैं जो Finally Divided Platinum है Platinum के छोटे छोटे पीस ग्रेंडूल स्टाइप के जो पीसीज़ें वो इसके अंदर डाल दिये जाते है अस्ट्रूइंट कोर्शन यहां यह भी Arise होता है Why Platinum is used in this electrode इसमें Platinum है उसी को आपने Carbon electrode में क्यों use किया देखिए एक तो Platinum आपका inert है ठीक है जो Electrons बगरा आएंगे कुछ भी आएगा उसको react नहीं करेगा किसी के साथ भी इनट है दूसरा जो Platinum है It provides large surface area for Adjection Adjection के लिए large surface area देता है जो Hydrogen है It is greatly absorbed to a larger extent on Platinum जो Platinum के उपर Hydrogen है बहुत large extent तक adsorb होती है तो यहां पर यह question भी जनरली पूछ लिया जाता है कि Platinum आपने क्यों लिया यहां पर ठीक है वैसे नहीं लेना चाहिए था आपको क्योंकि Platinum costly इतना है महंगा इतना है सोने से ज़्यादा महंगा है और आजकल तो students Javelry के अंदर गहने Ornamentals इनके अंदर भी Platinum यूज होता है जो Gold है वो outdated हो चुका है आजकल की जो महिलाएं है Ladies है High profile जो ladies है वो Gold का गहने नहीं पहनती किसका पहनती है Platinum का तो किसी High profile पार्टी में अगर आप गए हो तो देखा होगा आजकल गहने भी किसके पहनती है महिलाएं Platinum के Gold outdated हो चुका है से अब देखिए students आगे देखिए अब हम इसकी reaction डिसकस करते हैं chemical reactions चलिए यहां space है हमारे पास यहां पे use करते है Students यहां एक बार आप इसका screen shot लीजे फिर मैं इसको मिटाता हूँ यहां से ठीक है जल्दी से लीजी I hope ले लिया होगा तो इसको मैं rough करता हूँ ताकि हमारे पास यहां पे space create हो जाए चलिए साब यह मैंने इसको rough कर दिया तो देखिए anode के उपर क्या reaction होगी सबसे पहले इसी को discuss कर लेते है anode जो anode था students hydrogen gas आपने anode से पास किया था तो यह hydrogen gas ठीक है both hydrogen and oxygen gas they are passed through these porous electrodes into the electrolyte जो hydrogen और oxygen gas है दोनों को हम इस porous electrode से जो carbon के porous electrode से इन से पास करते हैं किसमे electrolyte के अंदर तो जो hydrogen है यह combine करेगी जो electrolyte आपका break हुआ था K और OH में इस OH के साथ यह combine करेगी यह OH के साथ combine किया ठीक है यहां पे भी student थोड़ा सा space का कमी यहीं पे लिखते हैं यह anode था और anode hydrogen gas आपने पास किया था उसने combine किया OH आइंज कौन से OH आइंज जो potassium hydroxide एक्वस potassium hydroxide था यह तूटा था K और OH में इनके साथ reaction करके देखिए student क्या बनाएगा hydrogen है oxygen है hydrogen और oxygen क्या बना सकते हैं स्रिफ water बना सकते हैं और दोज़ बनेगा ही नहीं और दूसरे student anode है anode पे oxidation होता है loss of electron तो electrons का loss कीजिए अब देखिए इस equation को आप पहले एक बार balance कीजिए हम इसको balance करते हैं यहाँ पे student 2 कीजिए hydrogen 4 हो गए यहाँ पे 2 कीजिए यहाँ से अब देखिए hydrogen 2 और 2 4 हो गया oxygen 2 है oxygen 2 है तो student minus 2 charge है यहाँ पे तो कितने electron का loss होगा minus 2 दो electron का loss होगा charge आपका balance होगा यहाँ पे minus 2 है यहाँ भी minus 2 है अब reaction देखिए cathode के उपर क्या reaction होगी यह जो 2 electrons और student यहाँ पे इस electrode से होते हुए यहाँ पर पहुँचेंगे anode से होते हुए 2 electrons कहाँ पे पहुँच गए cathode के उपर पहुँच गए और cathode के उपर student यह carbon का cathode था इस cathode के उपर आप oxygen जो oxygen gas है उसका input है यहाँ पे oxygen gas अंदर डाल रहे हैं तो यह oxygen और यह oxygen oxygen जो यह gas थी यह अंदर डाली और आपने aqueous के वच ले रखा था तो यह aqueous water और यह जो 2 electron यहाँ से आ रहे थे इनको receive किया ठीक है और वैसे भी student आपने देखा होगा cathode production होता है यह gain of electron अब यहाँ पे क्या बनेगा student वो देखिए oxygen है और water है तो सरीफ OHE बन सकता है अब इसको balance कर दीजिए balance करते है student अब यहाँ पे देखिए आप इस reaction को जब हम balance करेंगे तो hydrogen यहाँ पे 2 है आप इसको half कर दीजिए ठीक है O2 यह molecule है oxygen का इसमें hydrogen का 2 atom है और अगर मैं इसको एज़र लिख देता हूँ अब यह half molecule हो गया है oxygen का half molecule का मतलब अब यह एक oxygen का atom है ठीक है तो एक oxygen ही हो गया एक oxygen ही हो गया दो oxygen दो hydrogen लो साब दो hydrogen हो गई और दो oxygen हो गई balance हो गया charge भी हमारा balance है यहाँ पे 2OH minus 2 charge था और यहाँ पे भी 2 electrons में minus 2 charge है तो charge भी मेरा neutral हो गया है balance हो गया है students अब इन दोनों equation को आप plus कर दीजिए यह मैं plus कर देता हूँ ठीक है plus करेंगे तो देखिए क्या होगा जब plus करेंगे these electrons they get cancelled electrons आपके cancel हो गए और क्या cancel हो सकता है 2 OH और 2 OH hydroxylines यह भी cancel हो गया और आपका यहाँ पे देखिए यह hydrogen थी this is hydrogen plus यह half molecule था oxygen का half molecule of oxygen और student यहाँ पे देखिए दो water molecule है यहाँ पे एक water molecule है तो एक water molecule इससे cancel हो जाएगा केवल एक water molecule रह जाएगा तो यह आपके overall equation हो गई इसकी और student इसके अंदर hydrogen, oxygen, they combine to form water और exothermic reaction है तो इसमें heat भी liberate होगी यह heat liberate होई और इस heat energy को ही convert करते है electrical energy में तो यह हमारा working हो गया किसका fuel cell का equation बहुत जाए जरूरी है आपको equation जरूर लिखने है अंग्रेज जी इतना नहीं लिखना है chemistry deals with equation and chemicals ठीक है तो equation आपको जरूर लिखने है यह equation जरूर लिखने है anode और cathode पर क्या reaction हो रही है student यह जो मैंने आपको reaction लिखी यह जो chemical reaction मैंने आपको लिखी मैं इस reaction से इतना satisfy भी नहीं हूँ पर NCRT की book में यह दे रखी थी सेम ऐसा इसलिए मैंने यह equation यहाँ पर लिख दी क्योंकि आप NCRT point of view से पर रहे है NEET में जेई में सब में NCRT का सले बसी है इसलिए मैंने लिख दिया NCRT book में ऐसा था इसलिए लिख दिया आपको भी ऐसा ही लिखना है अब मैं यह आपसे बात क्यों कर रहा हूँ क्योंकि मैं एक दूसरा method बताऊंगा इस cell को equation भी मैं आपको अलग बताऊंगा जो इससे ज़्यादा simple है ठीक है अब NCRT जो है उसके अंदर इतना detail में नहीं बता रखा यह water कहां से आया इस टाइब की कुछ नहीं है मैं इस water को लूँगा ही नहीं एक और method मैं आपको बताता हूँ जो मैंने MST में पढ़ा था ठीक है C तो आप जल्दी से इसका screen shot लीजिए हाला कि exam में आता है तो आपको यही लिखना है ठीक है क्यों यही लिखना है क्योंकि जब CBSC बोर्ड में कोपियां हम लोग चेक करने के लिए जाते हैं स्टुडेंट तो CBSC एक key answer key जो है वो इसू करती है और इस answer key में जो answer होते हैं उसी के नुसार हमें instruction दी जाती है copies चेक करने के लिए आपकी बोर्ड की कोपियां तो आपको यही लिखना है आपका external list के लिए मैं एक और आपका दूसरे टाइप का इसका working बताता हूँ ठीक है screenshot लिजिए जल्दी से आपने ले लिया होगा चलिए जिराफ करते हैं अब इसको से देखे student एक और जो हम लोग MSC में पढ़ते थे इसकी working और construction वो क्या थी? वो ज्यादा simple है क्या थी? वो देखे construction सेम है आपकी दो porous electrode लिए यहां से hydrogen gas को अंदर किया आपने यहां से oxygen gas को अंदर किया और जो electrolyte लिया था आपने potassium hydroxide लिया था या फिर sodium hydroxide लिया था यह आपने electrolyte लिया था और यह जो electrode था anode का का काम कर रहा था यह electrode cathode का का काम कर रहा था अब students आपने anode जो है यहां से आपने hydrogen hydrogen का input दिया था hydrogen gas यहां से आपने पास की थी तो anode पे देखे क्या reaction होगा hydrogen gas को आपने पास किया यह hydrogen gas और anode पे oxidation होता है oxidation loss of electron यह loss of electron ठीक है ऐसा equation और यह जो है एक्टामिक औक्सिजन एंस्टेबल एंस्टेबल एसको स्टेबल करने के लिए अगर यहां आपने इस टू कर दिया तो पूरी equation को दो से multiply कर दीजिए the equation will get automatically balanced automatically तो यहां आपने दो एलेक्ट्रॉन कर दिया यह दो कर दिया ठीक है तो यह reaction हो गई आपकी अनोड पर अब रिएक्शन देखिए स्टूडेंट्स कैथोड के ऊपर क्या रिएक्शन होगी कैथोड जो था स्टूडेंट कैथोड के ऊपर आप क्या पास कर रहे हैं oxygen यह oxygen ठीक ह oxygen के यह दो एटम्स हैं molecule है यह एक oxygen का इसका half कर दीजिए तो एक एटम हो गया यह oxygen का अब जो कैथोड पर आप oxygen पास कर रहे हैं तो यह जो oxygen है यह oxygen यह जो दो एलेक्ट्रॉन थे इनको receive करेगी यह receive कर लिया ठीक है इन दो एलेक्ट्रॉन को oxygen जो गैस थी इसने receive किया और receive करने के बाद student अब थोड़ी से मैं इसमें कहानी में change करता हूँ वो change क्या है student कि हम लोग जो MSC में पढ़ते तो वो क्या पढ़ाया गया था कि यहाँ पर बीच में यह यहाँ पर एक proton exchange membrane होती थी यह proton exchange membrane ठीक है और यह जो यह proton exchange membrane है इससे केवल proton pass हो सकता है electron pass नहीं हो सकता जैसे आपने इसी चैप्टर में osmosis में आपने बढ़ा था semi permeable membrane और semi permeable membrane से स्रिफ solvent molecule पास हो सकता था solute pass नहीं हो सकता था ऐसे ही जो यह proton exchange membrane है इससे केवल प्रोटोन पास हो सकता है इससे इलेक्टोन पास नहीं हो सकता तो एक बार फिर से देखिए एनोड पे आपने हाईटोजन गैस पास किया एनोड पे अक्षिडेशन होता है तो हाईटोजन का अक्षिडेशन हुआ इसने इलेक्टोन का लॉस किया और ये proton बना ठीक है ये जो electrons थे ये इस wire से होते हुए यहाँ पर इस इलेक्टोर कैथोर्ड के उपर पहुंचे और जो ये proton था student ये जो proton था ये यहाँ से पोरस इलेक्टोर से इन से पास होते हुए ये इसको proton exchange membrane है इसको cross कर गया इसमें से क्यों पास हो गया क्योंकि इस proton exchange membrane जैसे नाम से बिला चला है proton exchange membrane इसमें से क्यों पास हो सकता है electron पास नहीं हो सकता तो ये proton इसमें से पास होकर यहाँ पे कहाँ पहुंच गया cathode पे और cathode पे आपने oxygen gas पास की ये oxygen दो electron यहाँ आए थे एनोर से वह दो electron और ये proton ठीक है ये equation अब देखिए आगे क्या होगा थोड़ा सा इसको मिटा देते हैं से अब आगे देखिए students ये hydrogen है ये oxygen है hydrogen oxygen मिलकर क्या बना लेंगे water ठीक है तो ये हमारा water बन गया अब इस equation को student हम plus कर देते हैं या आप इसको पहले balance कर लीजिए देखिए इसको जब हम balance करेंगे तो हाइटोजन दो है तो student यहाँ पे आप ये दो proton हो गया ठीक है अब देखिए इसको plus कर लीजिए जब आप इस equation को student से plus करेंगे तो देखिए ये electron आपका ये cancel हो गया और electron cancel होने के बाद और क्या इसमें cancel हो सकता है वो देखिए ये आपके पास 2H plus है ये आपके पास 2H plus है ये cancel हो गया तो ये हाइट्रोजन है आपके पास ये half oxygen और ये water ठीक है ये H2 ये रहा ये 1 by 202 और ये H2 तो देखिए students वही equation आगई जो आपकी NCRT में दी गई थी overall reaction वही आगई पर इस equation में कहीं कुछ ऐज़ा नहीं है कि जो आपने हाइट्रोजन गई वह ओएज के साथ combine कर गई कैथोड पर जो oxygen था वह water के साथ combine कर गया अब कोई पूजने वाला water आ कहां से गया ठीक है क्या एकवस के वच ले रखा था वहां से water आया या फिर जो end product water था इसी के साथ reaction हुई तो ये confusing है NCRT ने इसका explanation भी बुक में नहीं दे रखा reference books में भी explanation नहीं है और बहुत सारे YouTube पे जो channels है आज मैं उनको देख भी रहा था भी lockdown में free हूं मैं उन channels को भी देखता रहता हूं तो वहां पे भी YouTube channel के उपर भी fuel cell के उपर lectures ही बहुत कम है बहुत कम वीडियो lectures बने हुए बाकि आप physics, chemistry, math के देखे उठा के देखे यूटूब भरी बड़ी है ठीक है इतने सारे इस्टू हैं लेक्टर्स हैं वीडियो lectures हैं बहुत बढ़िया बढ़िया वीडियो lectures हैं व इसको किजिये ठीक है अब डिसका स्केर लेते हैं बढ़िया हां बढ़ते हैं अम में इसकी advantages सबसे पहले डिसकस कर लेते हैं एडवेंटेज इस देगे सबसे बड़ी जो एडवेंटेज है जो इसकी इट कॉसेज नौ पॉलुशन प्रोब्लम कोई एर पॉलुशन इससे नहीं होता है ठीक है अपना इंडिया में जो मैक्सिमम अलेक्टिसिटी है वो किस से बनती है स्टूरेंट्स वो बनती है थर्मल पावर प्लांट्स से और थर्मल पावर प्लांट्स में क्या होता है कोईले को जलाया जाता है कोल को जलाया जाता है कोल को जलाने से वाटर जो होता है उसको हम वाइल करते हैं स्टीम पैदा करते हैं स स्टीम से जनरेटर की टर्बाइन को रोटेट करते हैं और उस से फिर एलेक्टिसिटी पड़ा करते हैं जितने भी थर्मल पाउर प्लांट्स है अब आप उसमें कोल कोईला जला रहे हैं तो उससे क्या होगा पॉलुशन होगा तो इससे कोई पॉलुशन आपका नहीं होता है यह फिर्स्ट एडवेंटेज हो गई फिर स्टूरेंट जो सेकेंड एडवेंटेज है प्रैक्टिकली इसका जो एफिशिएंसी है वो 60-70 परसेंट है तेटिकली तो इसका एफिशिएंसी 100 परसेंट है पर आप फिजिक्स में पढ़के आए अपना 11 थर्मो नाइनोमिक्स में पढ़का है सेकेंड लाव थर्मो नाइनोमिक्स और सेकेंड लाव थर्मो डाइनोमिक्स क्या कहता है नो प्रोसेस कैन भी 100 परसेंट एफिशिएंट दुनिया में कोई भी प्रोसेज 100 परसेंट एफिशिएंट नहीं हो सकता तो यह भी 100 परसेंट नहीं है केवल थेवर पावर प्लांट से ज्यादा एफिशेंट है जो थर्मल पावर प्लांट से हैं वेक एवल 40% एफिशेंट होते हैं ठीक है उनसे अभी भी बैटर है यह और आपने देखा ही होगा थर्मल पावर प्लांट का तो वैसे भी एफिशेंसी बहुत ही कम है आपने देखा होगा थर् पानीपत का दित्ते यूद हुआ था तो और अभी रिसेंटल एक और थर्मल पावर प्लांट लगा यहां पर भी एक थर्मल पाव प्लांट गॉर्मेटने लगा तो तुट्विंट थर्मल पाव प्लांट में जो कोईला है कोल है आपने देखा वाथ 37 गड़ से कोईला आ रह निकले काई नहीं अब आगे देखिए स्टुडेंट जो थर्ड इसकी एडवेंटेज है कोई भी नौइज नहीं करता है यह आज कल बहुत बड़ी प्रोब्लम है ठीक है तो इससे कोई नौइज भी नहीं होता आपका ठीक है क्लीन हाइट्रोजन आप इसके अंदर पास कर रहे हैं तो जो फ्यूल सेल है इससे आपका नौइज पॉलिशन भी नहीं होता है और जो सबसे बड़ी इसकी एडवेंटेज है स्टुडेंट्स जो आने वाले समय में मैंने लेक्ट स्टार्ट हुआ तब ही बताया था वाटर के बारे में इस सेल का जो एंड लिटर भी करा है ठीक है डिस्टिल वाटर जो है मिनिल वाटर जो आप लेते हैं विसलरी वेगारा का 20 रुपीज लिटर आज रेट है सोचिया आज से 50-60 साल बाद कितना रेट होगा उस पानी का तो वाटर जो है इसमें एंड प्रोडेक्ट है एंड इंट कैट भी यूज पर द्रिंकिंग परपस यह भी एक एडवेंटेज है चलिए स्टुडेंट्स अब डिसकस कर लेते हैं डिस्ट इडवेंटेज जब इतने जारे फायदे हैं तो फिर दिक्कत क्या है इसको यूज करने में डिस्ट इडवेंटेज और लिमिटेशन ऑफ फ्यूल सेल की डिस् और उक्सिजन और उक्सिजन को मिला दी वडिये कभी ठीक है जब तक कि आप कैटलिस्ट वेटिनम न ले लें और जो फ्लाटिनम्रम कैटलिस्ट है वह बहुत ही जधा आ महंगा है सब्सक्राइब चानधर इस प्लाइन इस सुडिया है ठीक करान और जो second जो इसका disadvantage है, student इसमें देखिए, तीन phase जो थी solid, liquid और gas, तीनों आपने यूज की थी, जो आपने fuel यूज किया था, hydrogen, वो gaseous state के अंदर था, ठीक है, gaseous state, जो electrolyte आपने कोच इसमें यूज किया था, वो किस state में था, liquid state में था, और student जो आपने इसमें catalyst यूज किया, catalyst आपने platinum यूज किया था, या फिर palladium यूज किया था, ये catalyst आपका solid state में, तो तीनों ही state हैं इसके अंदर, gas, liquid और solid, तीनों different phases हैं इसके अंदर, अब तीन different phase को एक साथ एक contact में लेके आना बहुत ही मुस्किल है, it involves high technical skills, बहुत बड़ी technical skills चाहिए हैं, जो हर country के पास नहीं हैं, अगर किसी country के पास हैं, तो वो दो ही countries हैं, एक तो आपका USSR, जो अभी रसिया है जो अब, और एक आपका USA, United States of America, और किसी देश के पास ये technical skills नहीं हैं, कि आप three different phases को एक साथ एक contact में ले आए, आप gas को gas के contact में आसानी से ला सकते हैं, आप gaseous state को solid के contact में आसानी से ला सकते हैं, लेकिन तीनों different phase यहां present हैं, और तीनों को एक साथ एक contact में ले के आना बहत मुस्किल, इसलिए जो दूसरे countries हैं, इसको use नहीं कर पा रहे हैं, चलिए साब यह हो गई, तो second disadvantage क्या हो गया, second disadvantage हो गया, providing contact between three different phases, three different states लिख लिजिए, providing contact between three different states involves technical skills, जो हर country के पास मौजुद नहीं है, तो यह इसका second disadvantage हुआ, अब student इसका third disadvantage देखिए, जो तीसरी इसकी सबसे बड़ी disadvantage है, वो क्या है, यह जो gaseous fuel है student, hydrogen, explosive gas है, धमाका कर सकती है, तो इस gaseous fuel को handle करना बहुत बड़ी दिक्कत है, handling of gaseous fuel, handling of gaseous fuel, ठीक है, gaseous fuel को handle करने में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत है, engine में भी explosion हो सकता है, और जो temperature और pressure, low temperature और high pressure पे तो और भी situation क्या हो जाती है, complicated situation हो जाती है, तो so these are the disadvantages of hydrogen oxygen fuel cell,